दोस्तों, मैं हूं अख्तर खान और आप देख रहे हैं सीबीसी न्यूज़ वायर का Fake ka fect Chaek. अफवाहों के कोई सिर पैर नहीं होते, वो बस उनको बस ऐसे ही बनाकर फैलाने के लिए बढ़ा दिया जाता है, आगे बढ़ा दिया जाता है। पहले अनजाने में फेलती थी, लेकिन अब सोशल मिडिया का ज़माना है तो विशेष एजेंडे के तहत फैलाई जाती है, क्योंकि फैलाने वाला जानता है कि जिसके पास पहुंचेगी वो बिना सोचे समझे, बिना कुछ अपना दिमाग का इस्तेमाल किए वो उसको ऐसे ही आगे बढ़ा देगा, क्योंकि इसमें धर्म का तड़का लगा हुआ होता है। हमारे पास पिछले 2-3 दिन से पालघर में जो घटना हुई, जो साधुओं की जो निर्मम तरीके से जो हत्या हुई, उसका एक वीडियो कई लोगों द्वारा भेजा गया, जिसके अंदर ये दावा किया जा रहा है कि जो पीछे से चिल्लाने वाला है वो मार शोयब मार के दावे के साथ में इसको शेयर भी किया जा रहा था। हमारे पास में ये वीडियो आया कि क्या मार शोयब मार जो कहा जा रहा है वो सही कहा जा रहा है। कई लोगों ने हमारे पास में भेजा ये जानने के लिए कि क्या यह दावा सही है। इसको बताने से पहले आपको एक बात कहना चाहता हूं कि हम हर रोज़ आपको हमारे इस कार्यक्रम में एक अफवाह बताते हैं और इस भरोसे के साथ उसका सच बताते हैं कि इसको आप आगे शेयर करेंगे और अफवाह का सच लोगों तक पहुंचाएंगे, ताकि जहां लोग अफवाहों को सच समझ बैठे हैं उनको सच का पता चले। मैंने अपनी जिम्मेदारी निभाई है, अब आपकी बारी है। हमारे ऐसे हर वीडियो को आगे शेयर करो ताकि लोगों को सच पता चल सके। चलिए बात करते हैं पालघर में हुई निर्दोष साधुओं की हत्यारी भीड़ द्वारा निर्मम तरीके से हत्या के बाद इस दावे की जो हत्या के वीडियो के साथ में शेयर किया जा रहा है, जिसमें आवाज़ आ रही है मार शोयब मार। ये दावा किया जा रहा है कि इसमें मार शोयब मार की आवाज़ आ रही है। इस घटना से जुड़ी पूरी जानकारी आपको हम पहले ही दे चुके हैं। नीचे लिंक में हम उसका लिंक भी शेयर कर देंगे, आप उसको देख लीजिएगा। ऊपर आई बटन में भी आप क्लिक करके देख सकते हैं कि इस घटना से जुड़ी हर एक जानकारी पूरी विस्तार से हमने आपको बता दी है। लेकिन आज मार शोयब मार के इस दावे को भी हम बता देते हैं, क्योंकि हमारे पास में कई लोगों के मैसेज आए हैं कि आप इसका सच बताइए। 23 सेकेंड का ये वीडियो है जिसके आखिर में कोई व्यक्ति बोल रहा है और दावा किया जा रहा है कि वो किसी शोयब का नाम ले रहा है। वीडियो हमने कई बार देखा, हमारे एक्सपर्ट ने कई बार देखा, फुल वॉइस में बैकग्राउंड साउंड करके भी इसको सुना कि आखिर वो क्या बोल रहा है और मार शोयब मार वाले दावे में कितनी सच्चाई है। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें कुछ भी सच्चाई नहीं है, ज़ीरो, सिर्फ ज़ीरो सच्चाई है। यह दावा सिर्फ सांप्रदायिक सोच के साथ में शेयर किया जा रहा है और अफवाह फैलाई जा रही है। वो व्यक्ति मार शोयब मार नहीं बल्कि बस ओए बस कह रहा है। देखिए और सुनिए। वीडियो हमने आपको ब्लर करके दिखाया, लेकिन आवाज़ इसकी हमने फुल वॉइस में चलाई। आप इस आवाज़ को बार बार आपने सुनी, वो मार शोयब मार नहीं बस ओए बस कह रहा है। सुन लिया आपने। अब देखिए, मैंने शुरू में कहा था ना कि अफवाहों के कोई सिर पैर नहीं होते, सिर्फ बिना सिर पैर के एक विशेष एजेंडे के तहत चलाई जाती हैं। बस यह शोएब वाली अफवाह भी उसी एजेंडे के तहत फैलाई जा रही है। अफसोस की बात यह है कि ट्विटर और फेसबुक पर यह अफवाह ब्लू टिक वाले महाशय भी फैला रहे हैं। ब्लू टिक का मतलब आप समझते हैं, ब्लू टिक का मतलब होता है कोई जिम्मेदार व्यक्ति, वो व्यक्ति वाकई जिम्मेदार है, चाहे वो समाज का हो, चाहे वो पत्रकारिता जगत से हो, चाहे वो किसी फिल्म जगत से हो, वो बुद्धिजीवी समझा जाता है, समझदार व्यक्ति होता है। वो भी इस दावे के साथ में शेयर कर रहे हैं। और शेयर करने वालों में फिल्म निर्माता अशोक पंडित और कई ऐसे पत्रकार हैं, उनको देखकर कई छोटे छोटे शहरों में भी लोग इसी दावे को शेयर कर रहे हैं। इससे क्या हो रहा है, समाजों में आपस में नफरत बढ़ रही है। शोएब नाम से जो भी अफवाह फैला रहा है वो बिल्कुल आधारहीन है। महाराष्ट्र के गृह मंत्री, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ये पहले ही दावा कर चुके हैं, ट्विटर पर जानकारी दे चुके हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी दे चुके हैं कि इस घटना का कोई सांप्रदायिक पहलू नहीं है। यहाँ तक कि गृह मंत्री ने जितने भी गिरफ्तार थे उनकी पूरी की पूरी लिस्ट तक छाप दी। हालांकि यह शर्मनाक है मेरी नज़र में कि इस वजह से एक गृह मंत्री को ये छापना पड़ रहा है कि बस करो, ये सांप्रदायिक पहलू नहीं है, आप पूरी लिस्ट देख लो। ये एक बहुत शर्मनाक घटना है जो कि इससे पहले शायद है कि कभी नहीं हुई। इस घटना के पीड़ित और अभियुक्त अलग अलग संप्रदाय से नहीं है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने भी इस घटना में किसी तरह के सांप्रदायिक एंगल होने के दावों का खंडन किया है। जो मार शोयब मार के दावे के साथ में इसको शेयर कर रहे हैं वह कहीं ना कहीं अपनी नफ़रत की दुकान चलाते हैं और माहौल बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह जहां कहीं भी ऐसे लोग अगर पोस्ट करते हैं तो पुलिस को कार्रवाई करनी चाहिए। जैसे कि राजस्थान में उदयपुर शहर की पुलिस ने इसी दावे के साथ एक युवक ने जब यह शेयर किया और यह पोस्ट जब पुलिस के पास में पहुंची तो उसने सांप्रदायिक पोस्ट, जो कि हम आपको स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं, पुलिस ने उस पर कार्रवाई की और मामला दर्ज किया। अपराधी कोई भी हो, सख्त सजा मिलनी चाहिए, चाहे वो किसी भी मज़हब का हो, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी राजनीतिक पार्टी से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी ओहदे पे बैठा हो, लेकिन इस प्रकार की घटनाओं का इस्तेमाल सांप्रदायिक आग भड़काने के लिए, एजेंडा साधने के लिए नहीं किया जाना चाहिए। और अगर कोई करता है और इस तरह की अफवाह फैलाता है तो ये काम भी पुलिस और प्रशासन का है कि ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो cbc news wire का चैनल सब्सक्राइब करिए, पास में दिख रहे बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी हम आपके लिए कोई खबर, कोई जानकारी लेकर आएं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो सीबीसी वायर का पेज लाइक करिए। अगर आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं।